अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Zayka India. आज हम chanekidalkahalwa बनाएंगे। वैसे तो chanekidalkahalwa बनाने के कई तरीके होते हैं, लेकिन आज हम जो रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाले हैं उसमें आप दाल को भूनकर स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब आपका दिल चाहे तब फटाफट से आप इस हलवे को रेडी कर सकते हैं और बहुत कम मेहनत में आप इस हलवे को बना सकते हैं। तो आइए चलते हैं रेसिपी बनाने की तरफ। तो ये हमने 1 cup यानी 250 ग्राम chanekidal ली है। अब इस दाल को एक बाउल में डालकर 2 से 3 बार अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब इस धुली हुई दाल को एक छलनी में डालकर रख देंगे। छलनी को अच्छे से हिला देंगे ताकि दाल का सभी पानी निकल जाए। अब 5 मिनट तक इसे ऐसे ही रखा छोड़ देंगे। अब 5 मिनट के बाद देखिए दाल का सभी पानी निकल गया है और दाल अच्छे से फरारी हो गई है। अब दाल को हम घी में भून लेंगे। अब एक कढ़ाई को गैस पर गर्म होने के लिए रखेंगे। ये हमने आधा cup यानी 125 ग्राम देसी घी ले लिया है। इसमें से थोड़ा-थोड़ा करके हलवा बनाने में यूज़ करेंगे। अभी हम कढ़ाई में 2 tbsp देसी घी डाल देंगे, बाकी हम बाद में यूज़ करेंगे। और अब इस घी में धुली हुई chanekidal डाल देंगे। दाल को घी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगातार चम्मच चलाते हुए दाल को भून लेंगे। दाल को हमें तब तक भूनना है जब तक इसका कलर हल्का-हल्का सा गोल्डन नहीं हो जाता। 5 से 6 मिनट तक का टाइम लग जाएगा दाल को भूनने में। 5 मिनट तक हमने दाल को मीडियम फ्लेम पर भून लिया है। दाल बहुत अच्छे से भुन गई है, भुनने की खुशबू भी आने लगी है। और इसका कलर देखिए, दाल का कलर भी काफ़ी चेंज हो गया है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इस दाल को एक प्लेट में निकालकर ठंडा होने के लिए रख देंगे। और ये देखिए कढ़ाई में थोड़ा सा देसी घी बच भी गया है। दाल ठंडी हो गई है। अब हम इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर पीस लेंगे। इसी तरह से भुनी हुई दाल को आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में डालकर 1 से 1.5 महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब आपको हलवा बनाना हो आप इसे दरदरा पीसकर इसका हलवा बना सकते हैं। तो ये सभी दाल हमने ग्राइंडिंग जार में डाल ली है। अब हम मिक्सी को रुक रुक कर चलाएंगे क्योंकि हमें इसको दरदरा पीसना है, फाइन पाउडर नहीं बनाना है। तो ये देखिए दाल बहुत अच्छी तरह से पीस गई है। हम आपको पास से दिखाते हैं।
हमें दाल का ऐसा ही दरदरा पाउडर चाहिए था। इस तरह से पिसी हुई दाल से बहुत बढ़िया दानेदार हलवा बनकर तैयार होता है। अब उसी कढ़ाई में जिसमें हमने दाल को भूना था, थोड़ा सा घी भी है इसमें बचा हुआ। अब इसमें दो टेबलस्पून देसी घी और डाल देंगे और घी के मेल्ट होते ही जो चने की दाल हमने दरदरी पीस कर रखी थी वो इसमें डाल देंगे। दाल को हमने पहले ही अच्छी तरह से भून लिया था। अब दाल को बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। इस वक्त सिर्फ दाल को घी के साथ अच्छे से चम्मच चलाकर मिक्स करना है और थोड़ी देर भून लेना है। अब दो मिनट तक हमने दाल को घी के साथ भून लिया है। अब हम इसमें दूध डालेंगे। एक कप Chana dal के लिए हम ढाई कप दूध डालने वाले हैं। पहले हम दो कप दूध डालेंगे, अगर ज़रूरत होगी तो हम आधा कप दूध बाद में डालेंगे। अब दूध डालकर अच्छी तरह से तेज़ हाथ से लगातार चम्मच चलाते हुए दूध के साथ दाल को मिक्स कर लेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे। लगातार चम्मच चलाते हुए जब हम इस दाल को पकाएंगे तो ये जो दाल के लम्स दिख रहे हैं आपको, ये सब अपने आप ही निकल जाएंगे। तो ये देखिए सभी लम्स निकल गए हैं और दूध के साथ दाल पकते हुए काफ़ी फूल गई है और थोड़ी ही देर में दूध भी ड्राई हो चुका है। लेकिन अभी हमें दाल को थोड़ी देर और पकाना है। इसके लिए हम जो बचा हुआ आधा कप दूध है वो भी इसमें डाल देंगे और जो देसी घी बचा हुआ था वो भी हम इसमें डाल देंगे। अब अच्छे से मिक्स करते हुए दूध के ड्राई होने तक लगातार चम्मच चलाते हुए हलवे को थोड़ी देर और पकाएंगे।
थोड़ी ही देर के बाद देखिए, दूध के साथ ये दाल अच्छे से पक गई है और अब कढ़ाई से भी अलग होने लगी है। इस वक्त हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। आप एक कप Chana dal में एक कप चीनी डाल सकते हैं, बराबर का मीठा ही डाला जाता है, लेकिन हम इसमें एक कप से थोड़ी कम चीनी डाल रहे हैं। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। और चीनी के साथ साथ ही हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे। ये 20 से 25 Kishmish है, इन्हें हमने धो लिया था, ये डाल देंगे। और Kishmish के अलावा ये दो टेबलस्पून Chironji, दो टेबलस्पून कटे हुए काजू, दो टेबलस्पून पिस्ता और दो टेबलस्पून कटे हुए बादाम हैं, ये हम इसमें डाल देंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपने टेस्ट के हिसाब से या आपको जो पसंद हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। कम या ज़्यादा क्वांटिटी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब इन्हें हलवे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चीनी डालने के बाद चीनी का कच्चापन दूर होने तक हलवे को दो से तीन मिनट तक हमने और पका लिया है। हलवे ने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। एक अच्छी सी शाइनिंग हलवे में आने लगी है। बहुत ही बढ़िया दानेदार chanekidalkahalwa बनकर रेडी हुआ है। अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। और अब हलवे के ऊपर थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डालकर गार्निश कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी chanekidal के हलवे की रेसिपी। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।